So hello guys, welcome to my YouTube channel Ritik technical support. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे आईफोन 11 सीरीज़ में अगर आपको टच स्क्रीन की प्रॉब्लम आती है, टच स्क्रीन अगर वर्क नहीं करती तो इसके क्या रीजंस हो सकते हैं और क्या-क्या इसके सॉल्यूशंस है, पूरा डिटेल में हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। ओके, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। ओके, सो देखिए, जब आपको इस टाइप की अगर प्रॉब्लम आती है तो अधिकतर इसमें चांस होता है कि प्रॉब्लम हार्डवेयर की हो। अगर आपका टच ही ख़राब हो चुका होगा तो उस सिचुएशन में तो आपको अपने आईफोन 11 सीरीज़ को एप्पल स्टोर भिजवाना पड़ सकता है, ठीक है। और अगर प्रॉब्लम होगी सॉफ्टवेयर की तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो आप अपना अपडेट चेक करें। कभी-कभी क्या होता है कि सॉफ्टवेयर में इस टाइप के बग की वजह से भी प्रॉब्लम्स आ जाती है। ओके, आमतौर पे नहीं आती, बट अगर सॉफ्टवेयर की प्रॉब्लम होगी तो आप अपडेट के माध्यम से यह प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट कर सकते हैं। या फिर अगर किसी गलत एक्टिविटी की वजह से इस टाइप की प्रॉब्लम आ रही है तो आपको जनरल में ही स्क्रॉल करके ट्रांसफ़र और रीसेट आईफोन पे क्लिक करना है। रीसेट पे क्लिक करें और एक बार अपने आईफोन, अ, की जो आल सेटिंग्स होती है उसे रीसेट करें, ठीक है। तो सिंपल आपको इन मेथड का यूज़ करना है, देन काफ़ी चांस है कि आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। ओके, सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.